माई या फिर जून तक इसी साल फारविस गंज तक लाइन चालू करने के लिए आज का हमारा लेटेश वीडियो अपडेट है जहांके हम बात करेंगे फारविस गंज तक बनने वाला नई लाइन कम चालू होगी और रेल परसासन की ओर से क्या कुछ बड़ी अपडेट निकरके सामने आई है इसे वीडियो में बढ़ेंगा अगे साथ हमारे चैनल को नहीं कियें सब्सक्राइब चो कर लें सब्सक्राइब सीमांचल को मिधलांचल से जोडने वाला यह रेलखंड 1934 से बन था और लगवग 86 साल के बाद ट्रेन चालू इस रेलखंड में होने वाला है इस रेलखंड को फिर से चालू करने के लिए 2012 में आमान परिवर्थन का कारे सुरू किया गया था बीते 10 सालों से इस रेलखंड पर कारे चल रहा है लेकिन इसी और दूसरी खेज की बात करे थो इतना ही नहीं वलकि इसी साल मैई या पिर जून मैने में फार्विस गंज तक लाइन चालू करने के लिए रेल परसासन की ओर से योजना जारी किया गया है अब फार्विस गंज के लिए जितनी भी ट्रेने चलाने के योजना है जिसका प्रस्ताव अब तक बनाया गया है उन ट्रेनों को भी आगे चलाया जाएगा लेकिन अब इंतिजार है मैई या फिर जून के महने का क्योंकि इसी महने में फार्विस गंज तक एक्स्टेंशन हो सकती है ट्रेने और नई लाइन चालू भी हो सकती है यह वीडियो कसा लगा कमेंट बॉक्स में छोड़े जाएं साथ इस वीडियो को सेयर करें और आने वाली नई ट्रेनों के अन अपडेट के लिए हमारे चैनल को करने सब्सक्राइब